आप देख रहे हैं Rimi's Garden और मैं हूं रिमी। आज की वीडियो में मैं आपको ऐसे फूलों के बारे में बताऊंगी जिन्हें आप अभी लगा लेंगे तो दशहरा और दिवाली में आपको फूल खूब सारे मिलेंगे। हमारी लिस्ट में पहला नाम गेंदा या मेरीगोल्ड के फूलों का है। ये हर भारतीय घर में, हर देवी देवता के पूजा में और हर फेस्टिवल में साज सज्जा में इस्तेमाल होते हैं। आमतौर से नारंगी पीले रंग के ये फूल देखने में बेहद खूबसूरत होते हैं और एक फूल अकेला फूल नहीं, फूलों का पूरा गुच्छा होता है जो हर किसी को पसंद है। अगर आप छोटी वैरायटी की का गेंदा पौधा लगाते हैं तो उसमें काफ़ी सारे फूल आएंगे। इनको गमले में भी लगाया जा सकता है, काफ़ी वैरायटी होती है। हमारी सलाह होगी कि आप आज ही कटिंग से लगा हुआ पौधा ले आएँ और अपने घर में लगाएं ताकि उनमें खूब सारे फूल खिलें और आपका घर खिला खिला सजा सजा दिखे। पूजा के लिए भी फूल लगातार मिलते रहें। अब बात कुछ अलग रंग के गेंदा फूलों की। लोग हमसे अक्सर पूछते हैं, क्या ये वास्तविक हैं, क्या इन्हें खरीदना चाहिए? हम आपको बस यही सलाह देंगे, आप रेटिंग देखिए, रिव्यू देखिए। हमारे लिए इसकी कोई प्रामाणिकता नहीं है, ऐसा कोई फूल नहीं होता है। हमारी लिस्ट में अगला नाम गुलदाउदी या क्रिजेंथेमम है। गुलदाउदी के फूल बेहद खुशबूदार होते हैं और ये पूजा में भी प्रयोग किए जाते हैं। ये भी गेंदा फूलों की तरह अकेला फूल नहीं, फूलों का गुच्छा होता है जो कि देखने में बेहद शानदार दिखता है और इसको आप गमले में भी उगा सकते हैं। अगर आप अभी इसकी कटिंग लगाएंगे और हाइब्रिड या अच्छी किस्म लगाएंगे, अच्छे से खाद पानी देंगे तो पूरे दशहरा और दिवाली आपको एक दिन भी पूजा के लिए फूल ढूंढने बाहर नहीं जाना पड़ेगा। खुशबू वाले फूलों से माता का दरबार हमेशा सजा रहेगा। आपको बाज़ार में गुलदाउदी के कई रंग और कई किस्में मिल जाएंगी। पीली घंटी या आलामांडा, दुर्गा पूजा में ये फूल भी खास महत्व रखता है। आप जो फूल देख रहे हैं यही आलामांडा या पीली घंटी का फूल है। मैं आपको इसका पूरा पौधा दिखा देती हूँ। पौधा आप आसानी से 10 से 12 इंच के गमले में लगा सकते हैं। बहुत बड़ा पौधा नहीं होता है और इसको कटिंग से ही लगाया जाता है। अभी आप इन्हें ज़रूर लाकर लगा लीजिए। इनमें फ्लावरिंग बहुत जल्दी शुरू होती है। बड़े आकार के फूल गुच्छे में आते हैं, काफ़ी खूबसूरत दिखते हैं। इनको ज़रूर लगाइए और इनसे दुर्गा जी की पूजा भी की जाती है। बात दशहरे की हो और अड़हुल या गुड़हल का नाम ना आए, ऐसा कैसे संभव है। लाल रंग के ये फूल देवी दुर्गा को सबसे ज़्यादा पसंद हैं। हालांकि और भी कई किस्में, कई रंग इन फूलों के आते हैं। आप इनको कटिंग से लगाइए, अच्छी किस्म का पौधा लाकर आज ही लगा लीजिए ताकि जल्दी से जल्दी फ्लावरिंग हो। और हाँ, ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए आप इसमें गोबर की खाद या डीएपी, पोटास जैसे खाद डालेंगे तो फ्लावरिंग खूब सारी होगी और आपका दिल खुश हो जाएगा। हर रोज़ दशहरा में कम से कम एक अड़हुल का फूल तो आपके पास होना ही चाहिए जो आप देवी दुर्गा को अर्पित कर सकें।
अपराजिता, ये दुर्गा जी का ही एक और नाम है। दशहरे में इन फूलों का बहुत महत्व होता है। ये नीले और सफ़ेद दो रंगों में आते हैं। फूल सिंगल लेयर और डबल लेयर दोनों ही तरह के होते हैं। सभी फूल पूजा के लिए बहुत महत्व रखते हैं। इनके लताएँ होती हैं, बीज से पौधा उगता है। आप इनकी लताओं को बहुत आसानी से पहचान सकते हैं। ये कॉमन सा फ्लावर है, लेकिन आज इसको लगा लीजिए, देर मत कीजिए। बीजों से यह बहुत आसानी से उगता है और तेज़ी से खाद वाली मिट्टी में ग्रो करके फूल भी आना इनमें शुरू हो जाते हैं। खुद ही सोचिए, आपके पास खुद का पौधा होगा और उसमें अपराजिता खिले होंगे तो आपको क्या ज़रूरत है इन फूलों के लिए कहीं और भटकने की। सदाबहार या विंका, ये फूल बेहद खूबसूरत होते हैं, कई सारे रंगों में आते हैं और इनकी सबसे अच्छी बात है ना कि इनमें रोज़ाना ढेर सारी फ्लावरिंग होती रहती है। इनको आप बीज से आसानी से उगा सकते हैं। आज के आज इनके बीज लगा लीजिए ताकि पूरा दशहरा आपके पास एक कोई एक बहाना ना हो कि आपके पास फूल नहीं है और आप माँ की पूजा नहीं कर पाए या दिवाली के दिन आप अपना घर नहीं सजा पाए, भगवान के सामने भगवान के चबूतरे को सजा ना पाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। सदाबहार का जो फूल होता है ना, वो कई सारे रंगों में और में आता है और हर रंग आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत सारे इसमें फूल भी खिलते हैं, तो जितने ज़्यादा कलर पॉसिबल होते हैं आपको मिलते हैं। सबका एक एक पौधा लाकर ज़रूर लगा लीजिए। आठ से दस इंच के गमलों की ज़रूरत है। कोई विशेष खाद पानी इसको नहीं चाहिए होती, ना खास देखभाल चाहिए, ना इसमें कोई रोग बीमारी लगती है। जल्द कीजिए, देर मत कीजिए, ये पौधे आज ही ला के लगा लीजिए। इम्पेशेंट के फूलों से शायद वाकिफ़ होंगे। आप इन्हें किस नाम से जानते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। फ़िलहाल मुझे तो इनका बस एक ही नाम पता है। ये बेहद खूबसूरत और नाजुक से फूल होते हैं जो आम तौर से गहरे लाल या नारंगी या गुलाबी रंग के मिलते हैं। ये बहुत ज़्यादा खिलते हैं। रोज़ाना आपको आठ दस फूल अगर इसको गमले में भी लगाएंगे तो आपको मिल जाएंगे जिनसे आप पूजा कर सकते हैं। तो आज ही आप इनको लगा लीजिए। आसपास की नर्सरी से जो भी और जितने भी कलर के मिलते हैं फूल इनके एक एक पौधा ले आइए और ज़रूर लगा लीजिए ताकि आपकी खूबसूरत दिवाली और अच्छा दशहरा मने। ये फूल बीजों से और कलम से दोनों से लगते हैं, तो अगर आपके आसपास कहीं आपने ये पौधा देखा है तो उसकी एक डाल काट कर लगा सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से उगाएगी। इसको लगाना आसान होता है। कनेर या ओलिएंडर, इन फूलों का भी दुर्गा पूजा में बहुत खास महत्व होता है। ये सबसे अच्छी बात है कि कलम से और बीज से दोनों से लगते हैं। अच्छा रहेगा आप इनको कलम से लगाइए। कनेर में बहुत सारे फूल आते हैं और आप इनको 10, 12, 15 इंच के गमले में भी लगाकर रख सकते हैं। एक बार ये पौधे लगा लेंगे तो कई साल तक आपके यहाँ रहेंगे और इनका पूजा में भी इस्तेमाल होता है। खुशबू वाले फूल होते हैं, बहुत सारी फ्लावरिंग इसमें होती है।
अगर रंगों की बात करें तो रंगों में भी आपको काफ़ी वैरायटी मिलेगी। मीरा बिलिस या संझा फूल, ये फूल आप ज़रूर से लगाइए। हर रोज़ संध्या पूजा के समय आपको ताज़े फूल मिलेंगे। आमतौर से जो भी फूल भारत में खिलते हैं वो सुबह के समय खिलते हैं और शाम तक आपके पास कोई भी ताज़ा फूल नहीं बचा होता है जिससे आप दुर्गा जी की पूजा कर सकें। तो ये फूल इसलिए हैं। बहुत सारे रंगों में खिलते हैं, काले बीजों से उगते हैं और ये इनकी सर्वाइवल बहुत अच्छी होती है, फ्लावरिंग इनमें बहुत ज़्यादा होती है और बहुत ख़ास देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है इनको। वो एकदम से लो मेंटेनेंस फ्लावर हैं। बेला या जैस्मिन, ये फूल भी दुर्गा जी की पूजा में विशेष महत्व रखते हैं। सफ़ेद रंग के बेहद ज़्यादा खुशबू वाले फूल होते हैं और इनका पूजा में विशेष महत्व होता है, ना सिर्फ दुर्गा पूजा में बल्कि दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजन में भी। इनको कटिंग से लगाया जाता है, लेयरिंग से तैयार करते हैं इनके नए पौधे। आप आज ही इनके पौधे लाकर गमले में लगा लीजिए। थोड़ा समय है अभी दशहरा दिवाली आने में महीने बाकी हैं और तब तक आपके घर में फ्लावरिंग होने लगेगी। फूलों को अगर चाहें तो मोगरा मैजिक जैसे फर्टिलाइज़र से फर्टिलाइज़ कर सकते हैं, जिससे इनमें बहुत सारे फूल आते हैं। ये कॉमन फ्लावर हैं जो हर भारतीय अपने घर में रखना पसंद करता है। पैशन फ्लावर, पैसिफ्लोरा या कृष्ण कमल, इनका लक्ष्मी पूजन में विशेष महत्व होता है। अगर संभव है, आसपास में उपलब्ध है तो ये पौधे आप ज़रूर ला करके लगा लीजिए ताकि दशहरा और दिवाली के समय आपके पास ये फूल उपलब्ध हो। घर में लक्ष्मी किसे नहीं चाहिए, लक्ष्मी किसे नहीं पसंद, और लक्ष्मी को ये फूल पसंद हैं तो बेहतर होगा कि आप इन्हें आज ही लाकर लगा लीजिए। वैरायटी आपको काफ़ी सारी मिल जाएंगी। लाल, सफ़ेद, गुलाबी, बहुत सारे इनके रंग मिलते हैं और इनकी वाइन होती है यानी लताएं होती हैं। एक बार लगाएंगे तो सालों साल ये चलते ही रहेंगे, चलते ही रहेंगे। एक और फूल है जिसका मैं जिक्र करना चाहूँगी, लोटस या कमल। कमल के फूल सितंबर अक्टूबर के महीने तक लगा लिए जाते हैं। बीज से भी लगता है और इनकी रूट्स जो से जो शक्कर आते हैं, दूसरे प्लांट्स निकल आते हैं, उनसे भी इनको लगाया जाता है। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि कमल के फूल का पौधा भी आप ज़रूर से लगा लीजिए। आपको गलत जानकारी बिल्कुल भी नहीं दूंगी। आप अभी पौधा लगाएंगे तो इस दशहरा या दिवाली में आपको फूल नहीं मिलेंगे, लेकिन अगले दशहरे, अगले दिवाली में आपको अपने घर में खिला हुआ कमल का फूल ज़रूर मिल जाएगा, जिसे आप देवी दुर्गा को अर्पित कर सकते हैं, चढ़ा सकते हैं या लक्ष्मी पूजन में लक्ष्मी जी को चढ़ा सकते हैं, दिवाली की पूजा में इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बेहद खूबसूरत होते हैं, राष्ट्रीय फूल हैं, एडिबल होते हैं, दवाइयों में काम आते हैं और हर देवी देवता को प्रिय हैं। वैसे भी अगर आपके घर में किसी नाद या बड़े बर्तन में कमल के फूल खिले हैं तो घर का आकर्षण, घर की खूबसूरती तो वैसे ही बढ़ जाती है। मैंने अपने जीवन में आज तक ऐसा कोई भी इंसान नहीं देखा जिसे ये फूल ना पसंद हो।
कमल के पौधे कैसे उगाते हैं इसकी वीडियो हमने पहले ही अपने चैनल में डाल रखी है, उसका लिंक भी हम प्रोवाइड कर देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चाहें तो देख सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। हाँ, इस दशहरे में फूलों की कमी ना रह जाए, आज ही ये फूल ज़रूर लगा लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।